नमस्कार दोस्तों, आप सभी का India Speaks news channel में हार्दिक स्वागत है। कब्जेदारों को खदेड़ने गई राजस्व और पुलिस टीम पर भूमाफियाओं ने किया हमला। जंगल से सटी जमीन पर कब्जा कर लगा दी गेहूं की फसल। जारी नोटिस के बावजूद नहीं छोड़ी गई जमीन। फसल काटने की शिकायत पर पहुंची राजस्व व पुलिस टीम पर किया हमला। पूरनपुर करीब दर्जन भर पट्टेदारों को आवंटित की गई भूमि पर कब्जा कर एक व्यक्ति ने गेहूं की फसल लगा दी। शिकायत मिलने मिलने पर नायब तहसीलदार ने नोटिस जारी कर जमीन कब्जा मुक्त करने की बात कही थी। इसके बावजूद बीते दिन कब्जेदार ने भारी संख्या में लोगों की मदद से फसल को काटना शुरू कर दिया। यही नहीं, जानकारी पर पहुंची राजस्व व पुलिस टीम पर हमला कर दिया गया, जिससे मौके पर भगदड़ मच गई। यहां कई लोग घायल हो गए। बात यहीं खत्म नहीं हुई। कब्जेदारों ने फसल में आग लगा दी और मौके से फरार हो गए। इसके उपरांत खेत में पड़ी सभी झोपड़ियों को टीम ने हटवा दिया। घायलों को उपचार हेतु अस्पताल में भर्ती कराया गया है। तहसील कलिंग क्षेत्र में सरकारी जमीन पर भूमाफियाओं ने कब्जा कर रखा है। इसके अलावा कई पट्टेदारों को लालच देकर उनकी जमीन पर भी फसल बो रखी है। क्षेत्र के गांव बसंतपुर नौनेर में जंगल से सटी लगभग 18 एकड़ जमीन को वर्षों पहले नौ पट्टेदारों को आवंटित की गई थी। गांव के ही एक व्यक्ति ने इस जमीन पर कब्जा कर गेहूं की फसल लगा दी। शिकायत मिलने के बाद एक माह पहले नायब तहसीलदार ने नोटिस जारी कर जमीन को कब्जा मुक्त कराने को कहा था। बुधवार कब्जेदार ने फसल की कटाई शुरू करा दी। मामले की शिकायत मिलने के बाद गुरुवार नायब तहसीलदार अक्षय यादव माधोटांडा पुलिस और राजस्व और पुलिसकर्मियों के साथ मौके पर पहुंचे। जमीन पर कंपाइन से गेहूं कटाई चल रही थी। मना करने पर कब्जेदारों ने जंगल में छुपे साथियों की मदद से राजस्व और पुलिस टीम पर हमला कर दिया। इससे मौके पर भगदड़ मच गई। पीठ पर भाला लगने से मौके पर मौजूद किसान बलजीत सिंह, सिपाही अखिलेश कुमार सहित तीन लोग घायल हो गए। इसके बाद उपद्रवियों ने खेत में खड़ी गेहूं की फसल में आग लगा दी। इसके बाद आरोपी मौके से फरार हो गए। घायलों को उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। बलजीत सिंह की हालत गंभीर होने पर उन्हें जिला अस्पताल रेफर कर दिया गया। कब्जेदारों को खदेड़ने गई राजस्व और पुलिस टीम पर भूमाफियाओं ने किया हमला। जंगल से सटी जमीन पर कब्जा कर लगा दी गेहूं की फसल। जारी नोटिस के बावजूद नहीं छोड़ी गई जमीन। फसल काटने की शिकायत पर पहुंची राजस्व व पुलिस टीम पर किया हमला। पूरनपुर करीब दर्जन भर पट्टेदारों को आवंटित की गई भूमि पर कब्जा कर एक व्यक्ति ने गेहूं की फसल लगा दी। शिकायत मिलने मिलने पर नायब तहसीलदार ने नोटिस जारी कर जमीन कब्जा मुक्त करने की बात कही थी। इसके बावजूद बीते दिन कब्जेदार ने भारी संख्या में लोगों की मदद से फसल को काटना शुरू कर दिया। यही नहीं, जानकारी पर पहुंची राजस्व व पुलिस टीम पर हमला कर दिया गया, जिससे मौके पर भगदड़ मच गई। यहां कई लोग घायल हो गए। बात यहीं खत्म नहीं हुई। कब्जेदारों ने फसल में आग लगा दी और मौके से फरार हो गए। इसके उपरांत खेत में पड़ी सभी झोपड़ियों को टीम ने हटवा दिया। घायलों को उपचार हेतु अस्पताल में भर्ती कराया गया है। तहसील कलिंग क्षेत्र में सरकारी जमीन पर भूमाफियाओं ने कब्जा कर रखा है।
इसके अलावा कई पट्टेदारों को लालच देकर उनकी जमीन पर भी फसल बो रखी है। क्षेत्र के गांव बसंतपुर नौनेर में जंगल से सटी लगभग 18 एकड़ जमीन को वर्षों पहले नौ पट्टेदारों को आवंटित की गई थी। गांव के ही एक व्यक्ति ने इस जमीन पर कब्जा कर गेहूं की फसल लगा दी। शिकायत मिलने के बाद एक माह पहले नायब तहसीलदार ने नोटिस जारी कर जमीन को कब्जा मुक्त कराने को कहा था। बुधवार कब्जेदार ने फसल की कटाई शुरू करा दी। मामले की शिकायत मिलने के बाद गुरुवार नायब तहसीलदार अक्षय यादव माधोटांडा पुलिस और राजस्व और पुलिसकर्मियों के साथ मौके पर पहुंचे। जमीन पर कंपाइन से गेहूं कटाई चल रही थी। मना करने पर कब्जेदारों ने जंगल में छुपे साथियों की मदद से राजस्व और पुलिस टीम पर हमला कर दिया। इससे मौके पर भगदड़ मच गई। पीठ पर भाला लगने से मौके पर मौजूद किसान बलजीत सिंह, सिपाही अखिलेश कुमार सहित तीन लोग घायल हो गए। इसके बाद उपद्रवियों ने खेत में खड़ी गेहूं की फसल में आग लगा दी। इसके बाद आरोपी मौके से फरार हो गए। घायलों को उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। बलजीत सिंह की हालत गंभीर होने पर उन्हें जिला अस्पताल रेफर कर दिया गया।